जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप जून 2024 में Geography सब्जेक्ट से जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो के थंबनेल को देखकर आपको आइडिया लग ही गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम किस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। जून 2024 में Geography से NET JRF पास करने के लिए कितने नंबर चाहिए, ठीक है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि यदि आप जून 2024 में Geography सब्जेक्ट से नेट क्वालिफाई करना चाहते हो या फिर आप जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो तो आपको कम से कम कितने नंबर का टारगेट लेकर चलना चाहिए। भाई आप पूरे डेडिकेशन के साथ जबरदस्त तरीके से तैयारी कर रहे होंगे तो आपने एक टारगेट बनाया होगा कि यार मेरे को कम से कम इतना स्कोर तो करना ही करना है, ठीक है। और यदि आपने टारगेट नहीं बनाया तो समझो आप पूरे डेडिकेशन के साथ आप तैयारी नहीं कर रहे हो। जब आप मॉक टेस्ट देते होंगे तो उसमें आपका स्कोर होता होगा, तो फिर उससे आपको एक आइडिया लगता होगा कि हमारा स्कोर ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा है। और यदि आप पूरे डेडिकेशन के साथ तैयारी कर रहे हो तो आपको एक टारगेट लेना भी चाहिए कि हमें कम से कम इतना स्कोर तो करना ही चाहिए ताकि हमारा जेआरएफ क्वालिफाई हो जाए या हमारा नेट क्वालिफाई हो जाए। अब बहुत सारे कैंडिडेटों के दिमाग में आ रहा होगा कि बिना एग्जाम हुए ये कैसे पता चलेगा कि कट ऑफ कितनी जाएगी, ठीक है, हमें कितने मार्क्स का टारगेट लेकर चलना चाहिए, हमें कितना टारगेट लेकर चलना चाहिए कि भाई इतने मार्क्स आने पर तो जेआरएफ हो जाएगा, इतने मार्क्स आने पर नेट क्वालिफाई हो जाएगा। यदि हम पिछले 3-4 साल का रिजल्ट उठाकर देखते हैं यूजीसी नेट का Geography सब्जेक्ट का, तो उसमें केवल दो ऐसे एग्जाम थे, एक नवंबर 2017 वाला और एक दिसंबर 2023 वाला, जो पेपर बहुत ज़्यादा टफ हुए थे, जिनकी वजह से इनकी जो कट ऑफ थी वो बहुत कम गई थी। आप यदि 2010 से लेकर अब तक के यूजीसी नेट के रिजल्ट को चेक करोगे तो केवल ये दो ईयर ऐसी थी, नवंबर 2017 और दिसंबर 2023, जिसमें कट ऑफ बहुत कम गई थी। अब कट ऑफ कम कब जाती है? जब पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा टफ होता है, ठीक है। जो कट ऑफ होती है वो सबसे मेन डिपेंड करती है पेपर के लेवल के ऊपर। यदि पेपर का लेवल बहुत टफ होगा तो कट ऑफ कम जाएगी, पेपर का लेवल इजी होगा तो वो सभी कैंडिडेटों के लिए होगा, तो सभी कैंडिडेटों का पेपर तुलनात्मक रूप से अच्छा जाएगा तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो यहाँ पर हम एक एवरेज लेकर चल रहे हैं कि यदि एक एवरेज टाइप का पेपर आता है तो उसमें आपको कितने मार्क्स चाहिए नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करने के लिए। यदि पेपर टफ आएगा तो आप सभी लोगों के लिए आएगा, तो सभी लोगों का कम स्कोर होगा तो कट ऑफ कम जाएगी। और यदि पेपर एवरेज की तुलना में ईजी आता है तो आप सभी पेपर, अ, कैंडिडेटों का पेपर बहुत अच्छा होगा तो कट ऑफ तुलनात्मक रूप से ज़्यादा जाएगी। लेकिन यहाँ पर मैं पिछले 4-5 साल का जो कट ऑफ है उसके एनालिसिस के बेस पर आपको मैं बताने वाला हूँ कि यदि आप जून 2024 में इतना स्कोर कर लेते हो ना, तो आपका हर हाल में बहुत ही गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा, नेट क्वालिफाई हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरा नाम अजय शर्मा है। Geography सब्जेक्ट से मेरा लगातार 3 बार जेआरएफ क्वालिफाई है। मेरा जो हाईएस्ट स्कोर है वो 99.999 परसेंटाइल का, जिसको हम ओवरऑल सेकंड रैंक कह सकते हैं। पिछले 4 साल से मैं इसी प्लेटफॉर्म पर नेट के फर्स्ट पेपर और Geography की तैयारी करवा रहा हूँ। दिसंबर 2023 में जो एग्जाम हुआ था उसके लिए यहाँ पर हमारे नेट के फर्स्ट पेपर और Geography का गारंटी बैच चला था। हमारे बैच का हाईएस्ट स्कोर था कुछ इस तरीके से। मयंक, सुमित और मुनीष 3 ऐसे कैंडिडेट थे जिनके Geography में 200 में से 160 नंबर का स्कोर था। और यदि मैं ओवरऑल बात करूं तो हमारे बैच में टोटल 22 ऐसे कैंडिडेट थे जिनके Geography में 75% प्लस का स्कोर हुआ था। अब तक हमारे इस प्लेटफॉर्म से 160 प्लस कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हो चुका है और 830 प्लस कैंडिडेटों का नेट क्वालिफाई हो चुका है, जो कि एक बहुत ही अच्छा खासा रिजल्ट आप मान सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं हमारे सबसे मेन टॉपिक के ऊपर कि हमें कितने मार्क्स का टारगेट लेकर चलना चाहिए ताकि हमारा हर हाल में जून 2024 में जेआरएफ क्वालिफाई हो जाए, नेट क्वालिफाई हो जाए। और यहाँ पर मैं कैटेगरी वाइज तरीके से डिस्कस करने वाला हूँ और ये आपको मिनिमम टारगेट लेकर चलना चाहिए। क्या बिल्कुल मिनिमम कि हमें कम से कम इतना स्कोर तो करना ही करना है। इससे ज़्यादा स्कोर हो जाएगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन इससे कम स्कोर होगा तो समझो दिक्कत वाली बात है। देखो, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आप यदि 64% प्लस का स्कोर कर लेते हैं तो आपका 100% नेट क्वालिफाई हो जाएगा। और यदि आप 72% प्लस का स्कोर कर लेते हो तो आपका 100% जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका 60% प्लस का स्कोर होता है तो आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा। और यदि आपका 68% प्लस का स्कोर होता है तो आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा। यदि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका स्कोर 60% प्लस का होता है तो आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा। और यदि 68 प्लस 68% प्लस का स्कोर होता है तो आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा। देखो, कभी-कभी क्या होता है, जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की जो जेआरएफ की कट ऑफ है ना, इसमें 1% का अंतर आ जाता है कभी कभार, ठीक है, जिसमें ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है जेआरएफ की वो ओबीसी की तुलना में 1% ज्यादा चली जाती है, बाकी नेट की दोनों की बिल्कुल बराबर रहती है। तो यहाँ पर आप 69% प्लस का टारगेट ले सकते हैं ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट, ठीक है। यदि आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका यदि 56% प्लस का स्कोर होता है तो आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा।
और यदि आपका 64 परसेंट प्लस का स्कोर होता है तो आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा। यदि आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका 54 परसेंट प्लस का स्कोर होता है तो आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा और 62 परसेंट प्लस का स्कोर होता है तो आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा। अब भी आपको वीडियो नहीं रोकना है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला आपके लिए। आपका जो जेआरएफ क्वालिफाई करने का सपना है उसको पूरा करने में ये वीडियो आपकी बहुत अच्छे खासे तरीके से मदद करने वाला है। अब देखो, मेरे अनुसार आपको टारगेट लेना चाहिए ये वाला कि हमें कम से कम इतना स्कोर करना है। देखो, नेट क्वालिफाई करने से आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। तो आपको फेलोशिप मिलेगी, ना आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में बोनस का कोई सिस्टम मिलेगा और ना ही आपकी कोई रेपुटेशन बनेगी। आप जब आपका रिजल्ट आएगा और आपका नेट क्वालिफाई होगा, आप स्टेटस पर लगाओगे कि मेरा नेट क्वालिफाई हो गया। आपके बहुत सारे दोस्त कमेंट करेंगे कि यार मेरे एक दोस्त का पांच बार नेट क्वालिफाई हो गया, मेरे एक दोस्त का सात बार नेट क्वालिफाई हो गया। मजा तो तब आएगा जब तेरा जेआरएफ क्वालिफाई होगा। लेकिन जब आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाएगा तो आपको लगभग 30 से 35 लाख रुपए की फेलोशिप मिलेगी, ठीक है। आपका डायरेक्टली पीएचडी में एडमिशन हो जाएगा अभी न्यू पॉलिसी के अकॉर्डिंग। इसके अलावा यदि आप कहीं पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई करोगे तो आपको तुलनात्मक रूप से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। आप स्टेटस पर लगाओगे तो आपके बहुत सारे दोस्त आपको अप्रिसिएट करेंगे कि यार मेरे दोस्त का छः सात बार नेट हो गया, उसका जेआरएफ नहीं हो रहा है, तेरा पहली बार भी जेआरएफ हो गया। तो भाई लोगों, असली मजा तो तब आएगा जब आप जेआरएफ क्वालिफाई करोगे, आप कम से कम इतने मार्क्स का टारगेट लेकर चलोगे, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम इतना स्कोर कैसे करें, इतना स्कोर करने के लिए हम किस तरीके से तैयारी करें। तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से बताने वाला हूँ कि यदि आप जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो जून 2024 में, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे बेहतरीन तरीके के बारे में। यदि आप उसको फॉलो करते हो तो आप हर हाल में जून 2024 में बहुत ही बेहतरीन मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई कर लोगे। यदि आपका इतना स्कोर हो जाता है तो आपका हंड्रेड परसेंट जेआरएफ हो जाएगा। पेपर टफ आएगा तो कट ऑफ कम जाएगी तो आपका भी स्कोर कम होगा, पेपर इजी आएगा तो आपका स्कोर ज़्यादा होगा तो कट ऑफ भी ज़्यादा जाएगी, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एवरेज पेपर आएगा तो कट ऑफ लगभग इसी रेंज में रहने वाली है, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल में आपको ये वाला टारगेट नहीं लेना है कि चलो मैं एससी कैटेगरी से बिलोंग करता हूं तो मेरे को 64 का टारगेट लेना है। भाई अभी आप फिलहाल में तैयारी कर रहे हो तो अब आपको टारगेट लेना है, आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, कि हमें कम से कम 75% प्लस का स्कोर करना है दोनों पेपर पे।
ताकि हमारा हर हाल में जेआरएफ पक्का हो जाए। क्योंकि प्यारे साथियों, यदि अब आपका एग्जाम से पहले आपका यदि 75% प्लस का स्कोर होगा ना, तो एग्जाम के दौरान आपका स्कोर लगभग 72% के आसपास ही होगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हमारे एग्जाम में आने के बावजूद गलत हो जाते हैं या बाई मिस्टेक गलत हो जाते हैं, क्योंकि एग्जाम के दौरान हमारे ऊपर अलग-अलग तरीके का प्रेशर रहता है, ठीक है, हर एक क्वेश्चन को ठीक करने का टारगेट रहता है, हेजिटेशन रहती है, जिसकी वजह से एक दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो अब भी आपको फिलहाल में टारगेट लेकर चलना है कि हमें हर हाल में कम से कम 75% प्लस का स्कोर करना है। Geography में हमें कम से कम 75 क्वेश्चन ठीक करना है और फर्स्ट पेपर में हमें कम से कम 75% प्लस का स्कोर करना है, मतलब 76% का स्कोर करना है। अब हम इतना स्कोर कैसे करें, इसके लिए यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो, हमने एक Geography का और नेट के फर्स्ट पेपर का यहाँ पर गारंटी बैच शुरू किया है। जिस तरीके से दिसंबर वाले एग्जाम के लिए हमने गारंटी बैच शुरू किया था, बिल्कुल ठीक उसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर जो जून 2024 में एग्जाम होने वाला है उसके लिए हमने एक गारंटी बैच शुरू किया है। हमारा ये जो गारंटी बैच है, इसका टारगेट है कि हमें हर हाल में जून 2024 में कम से कम 75% प्लस के स्कोर के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है। हमारे इस गारंटी बैच का टारगेट केवल और केवल जेआरएफ क्वालिफाई करना है, वो भी मात्र 70 डेज में, क्योंकि अब केवल लगभग 70 दिन का समय बचा हुआ है। बहुत सारे कैंडिडेट तो ये सोच रहे होंगे कि 70 दिन में जेआरएफ तो बहुत दूर की बात है, नेट ही क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। लेकिन मैं कह रहा हूं यहाँ पर कि 70 दिन नहीं 50 दिन में आप जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हो यदि आप सही ढंग से तैयारी करते हो। और यदि आप सही ढंग से तैयारी करते हो तो मात्र 30 दिन की तैयारी से आप नेट क्वालिफाई कर सकते हो। तो 70 दिन आपके पास बहुत ही अच्छा खासा टाइम है, आप बहुत ही गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हो यदि आप सही ढंग से तैयारी करते हो तो। तो अब मैं यहाँ पर गारंटी बैच में बताने वाला हूँ कि इस गारंटी बैच में हम आपको किस तरीके से कंटेंट प्रोवाइड करवाएंगे, आपकी किस तरीके से तैयारी करवाएंगे ताकि आप मात्र 70 दिन की तैयारी से बहुत ही बेहतरीन मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई कर सको। भाई हम इस गारंटी बैच में ये जो चार पॉइंट है इनके ऊपर बहुत ही स्पेशली तरीके से फोकस रखते हैं, जिसमें पहला पेपर पैटर्न है, दूसरा पेपर लेवल है, तीसरा कंटेंट और चौथा शानदार वाली रणनीति है। भाई पेपर पैटर्न के द्वारा हमें ये पता चलता है कि कौन सी यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। यदि आपको ये पता चल गया कि कौन सी यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि कौन सी यूनिट है जिन्हें हमें हर हाल में पढ़ना चाहिए क्योंकि वहां से ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन सी यूनिट है जहां से कम क्वेश्चन आ रहे हैं जिन्हें हमें छोड़ देना चाहिए। ठीक है, तो पेपर पैटर्न का आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, जिसको मैं आगे समझाने वाला हूं। पेपर लेवल के बारे में आपको पता होना चाहिए। पेपर लेवल का मतलब है कि क्वेश्चन किस लेवल के आ रहे हैं, क्वेश्चन किस टाइप के आ रहे हैं, ताकि आप जब टॉपिक को पढ़ते रहो तो आपको पता चले कि इस टॉपिक से इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो हमें इस टॉपिक को इस तरीके से पढ़ना चाहिए। ठीक है, तीसरा कंटेंट। कंटेंट बहुत गजब का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आप इसके साथ मेहनत करने वाले हो और यहाँ से पेपर बनने वाला है। और चौथा सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है शानदार वाली रणनीति। आपकी एक बहुत ही गजब की प्लानिंग होनी चाहिए। ध्यान रखना, यदि सही रणनीति रहती है तो कमजोर सेना भी शक्तिशाली सेना को हराकर युद्ध जीत जाती है, और यदि सही प्लानिंग नहीं होती ना तो बहुत शक्तिशाली सेना भी कमजोर सेना से हार जाती है। तो यहाँ पर आपको एक अच्छी प्लानिंग के साथ तैयारी करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यदि आप कम टाइम में बहुत ही गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो। तो हमें इन चारों के चारों पॉइंटों को अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है तैयारी के दौरान। अब देखो पेपर पैटर्न को हम समझते हैं। पेपर पैटर्न को बहुत अच्छे तरीके से समझने के लिए हमने क्या किया, जो यूजीसी ने Geography के सिलेबस को 10 यूनिटों में डिवाइड किया उसको हमने टोटली कुल मिलाकर 21 यूनिटों में डिवाइड कर लिया है। ठीक है, अब इन 21 यूनिटों को फिलहाल के पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग हमने दो सेशन में डिवाइड कर दिया, एक सेशन ए और एक सेशन बी। सेशन बी में हमने इन केवल चार यूनिटों को शामिल किया, जियोमॉर्फोलॉजी, ओशिनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी, इंडिया Geography. ठीक है, जहां से फिलहाल में लगभग 25 क्वेश्चन आ रहे हैं। और यदि मैं 2020 से पहले की बात करूं तो इन चार यूनिटों से लगभग 60 से 70% पेपर आता था, सॉरी 60 से 65% पेपर आता था। ठीक है, तो यदि आप उन कैंडिडेटों के साथ डिस्कस करोगे जिनका 2020 से पहले जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है तो वो आपको बताएंगे कि भाई फिजिकल Geography की तीनों यूनिट और इंडिया Geography को पढ़ लो, आपका जेआरएफ हो जाएगा। लेकिन उनको पता नहीं है कि भाई अब सब कुछ बदल चुका है। इन चारों यूनिटों के बेस पर आप नेट और जेआरएफ तो बहुत दूर की बात, आप मिनिमम पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया भी क्वालिफाई नहीं कर सकते। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे बहुत जबरदस्त तरीके से तैयारी करते हैं, दिन रात एक कर रहे हैं, लेकिन उनका फिर भी अच्छा स्कोर नहीं होता। उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है कि वो इन चार यूनिटों के पीछे ही आंख बंद करके लगे हुए जबरदस्त तरीके से। ठीक है भाई, अब आप इन चार यूनिट के बेस पर कुछ नहीं कर सकते, ये आपको अच्छे से समझ लेना है। अब आपके दिमाग में आ रहा है कि चलो 25% पेपर यहाँ से आ रहा है, 25 क्वेश्चन यहाँ से आ रहे हैं, तो बाकी के क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं? भाई सेशन ए में हमने 17 यूनिटों को शामिल किया, ये छोटी छोटी यूनिट है जिनके बारे में बहुत सारे कैंडिडेट तो जानते ही नहीं है। ठीक है, बहुत सारे कैंडिडेट जानते हैं, ऊपर ऊपर से पढ़ रखे हैं, इनको अच्छे तरीके से तैयार नहीं कर रखे। भाई आजकल पेपर बहुत डीपली आने लगा है, पेपर बहुत टफ आने लग गया। तो अब हमें हर एक यूनिट के हर एक टॉपिक को बहुत ही डिटेल से, बहुत ही गहन तरीके से, बहुत ही विस्तृत तरीके से पढ़ना जरूरी है। तो सेशन ए की 17 यूनिट में कार्टोग्राफी है, जियोटेक है, स्टैटिकल Geography है, पॉपुलेशन Geography है, सेटलमेंट है, सोशल कल्चर है, ट्रेड है, ट्रांसपोर्ट Geography है, इंडस्ट्रियल Geography है, रीजनल प्लानिंग है, एग्रीकल्चर Geography है, इकोनॉमिक Geography है, पॉलिटिकल Geography है, थॉट है, इन्वायरमेंटल करंट अफेयर है। ये टोटली कुल मिलाकर 17 यूनिट है जहां से फिलहाल में लगभग पैंसठ क्वेश्चन आते हैं।
तो आपको इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि यदि हम सेशन ए की ये जो सत्रह यूनिट है, इनके हर एक टॉपिक को फिलहाल के पेपर लेवल के अकॉर्डिंग बहुत गजब तरीके से तैयार कर लेते हैं तो हमारा जेआरएफ तो यहीं से पक्का है। ठीक है, हमें इनके अलावा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, यहीं से हमारा जेआरएफ हो जाएगा। इतना तो आपको समझ में आ ही गया होगा। ठीक है, तो भाई लोगों फिलहाल में यदि आप जेआरएफ चाहते हो तो आपको सेशन ए की जो सत्रह यूनिट है, इनके हर एक टॉपिक को बहुत गजब तरीके से तैयार करना बहुत जरूरी है। हमें बहुत गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है, इसलिए हमें सेशन बी की जो चार यूनिट है, इनके भी प्रत्येक टॉपिक को बहुत गजब तरीके से तैयार करना है। और हमें जो दस क्वेश्चन आरसी के आते हैं, इनकी भी बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी है ताकि दस में से हमारे नौ दस क्वेश्चन ठीक हो जाएं। ठीक है, तो यहाँ पर पेपर पैटर्न समझ में आ गया होगा, जिसमें आपको समझ में आ गया होगा कि भाई जेआरएफ चाहिए तो ये सत्रह के सत्रह यूनिट हमें अंगुलियों पर याद होनी चाहिए। हर एक टॉपिक इन सत्रह यूनिटों का बहुत गजब तरीके से तैयार होना चाहिए, कंसेप्चुअल तरीके से भी ठीक होना चाहिए और फैक्ट भी अच्छे तरीके से याद होने चाहिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं पेपर लेवल के बारे में कि फिलहाल में पेपर का लेवल क्या चल रहा है। देखो पेपर के लेवल की हम बात करें, लगभग 60 से 70 परसेंट पेपर, मतलब 60 से 70 क्वेश्चन है जो कॉन्सेप्ट बेस पर आते हैं। आप उन क्वेश्चनों को तभी ही ठीक कर पाओगे जब आपके टॉपिकों का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ठीक है, लगभग 20 से 30 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो फैक्चुअल टाइप के आते हैं, जिनको आप केवल तब ठीक कर सकते हो जब आपका अच्छे तरीके से डाटा याद है। ठीक है, और लगभग 10 परसेंट पेपर होता है जो करंट बेस पर बनता है। टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं, 100 में से लगभग 90 परसेंट पेपर या 90 क्वेश्चन डीपली बने हुए होते हैं। पहले का टाइम था जिसमें क्वेश्चन ऊपर ऊपर से बनते थे, भाई आजकल पेपर बहुत डीपली बनने लगा है, इसलिए आपको प्रत्येक टॉपिक को, प्रत्येक यूनिट को बहुत गजब तरीके से पढ़ना ही पड़ेगा। अब आप लापरवाही कर दोगे, ऊपर ऊपर से पढ़ लोगे तो कोई दिक्कत नहीं भाई, आपको फिर दिसंबर 2024 का एग्जाम देना पड़ेगा, फिर आप डीपली तरीके से पढ़ोगे और भी ज़्यादा डीपली पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि फिर पेपर लेवल और बदल जाएगा। ठीक है, तो दिसंबर 2024 में पढ़ो, इसकी बजाय आप अब भी पढ़ लो ना, ताकि फिर आगे छह महीने आपको मेहनत नहीं करनी पड़े। मात्र केवल सत्तर दिन की तैयारी से आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाए, आपका सपना पूरा हो जाए, तुरंत पीएचडी में एडमिशन ले लो, फेलोशिप मिलना शुरू हो जाए। और उसके लिए प्यारे साथियों, आपको जो सेशन एक ही सत्रह यूनिट है ना, इनको पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी होगा। और मैं पूरी गारंटी के साथ कह रहा हूँ, एकमात्र ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर इन सत्रह यूनिटों को सबसे पहले बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर करवाया जाता है। आप यदि किसी भी दूसरे प्लेटफॉर्म पर बैच ज्वाइन करोगे तो सबसे पहले फिजिकल Geography, इंडिया Geography पढ़ाएंगे, उसके बाद में इन चारों यूनिट को तो बहुत डीपली तरीके से पढ़ाएंगे वो लोग। उसके बाद की जो सत्रह यूनिट है उनको वो ऊपर ऊपर से पढ़ा कर निकल जाएंगे। आपको लगेगा सिलेबस कंप्लीट हो गया, लेकिन जब पेपर देने के लिए बैठोगे तब पता चलेगा कि पढ़े हुए में से कुछ आ ही नहीं रहा, क्योंकि आपने जहां से क्वेश्चन बनते हैं उनको तो अच्छे तरीके से तैयारी नहीं किया।
तो यहाँ पर क्या किया जाता है कि जो सेशन ए की सत्रह यूनिट है ना, इनके प्रत्येक टॉपिक को, प्रत्येक यूनिट को बहुत ही गजब तरीके से तैयार किया जाता है। मतलब इन सत्रह यूनिटों को इस तरीके से तैयार करवाया जाता है कि आप पैंसठ में से पैंसठ क्वेश्चन ठीक कर सकते हो, ठीक है, यदि आप सारे कंटेंट को पढ़ लेते हो तो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले सेशन ए के सत्रह यूनिटों के यूनिट वाइज तरीके से, टॉपिक वाइज तरीके से, हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए, हर एक फैक्ट को ऑथेंटिक तरीके से करंट बेस पर क्लियर करते हुए कंप्लीट करते हैं। जैसे सत्रह यूनिट कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद सेशन बी की जो चारों यूनिट है इनको गजब तरीके से तैयार करते हैं, वो यूनिट वाइज तरीके से, टॉपिक वाइज तरीके से। और सबसे लास्ट में हम आरसी की प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि हमारा स्कोर टारगेट क्या रहता है कि हमें बहुत गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है। तो यदि आप जेआरएफ चाहते हो तो ये प्लेटफॉर्म आपको ज्वाइन करना ही करना पड़ेगा। और वो क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एकमात्र प्लेटफॉर्म है जहाँ पर सबसे पहले इन सेशन ए की सत्रह यूनिटों को कंप्लीट करवाया जाता है, जहाँ से लगभग पैंसठ परसेंट पेपर आ रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कंटेंट की भी विशेषता बता देता हूँ। देखो यहाँ पर कंटेंट की सबसे मेन बात, बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके Geography में बहुत अच्छा स्कोर नहीं होता, फर्स्ट पेपर में अच्छा स्कोर नहीं होता। भाई यहाँ पर हम बिल्कुल बेसिक से पढ़ना शुरू करेंगे, बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ना शुरू करेंगे, एडवांस लेवल तक पढ़ेंगे, ठीक है। फिर चाहे पेपर कैसा भी क्यों ना आए, चाहे इजी पेपर आए तो भी आपका गजब का स्कोर होगा, पेपर बहुत टफ आए तो भी आपका गजब का स्कोर होगा। आपका Geography बिल्कुल जीरो है तो भी आप गजब का स्कोर करोगे, क्योंकि हम बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे। और यदि आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है तो आपका स्कोर और भी ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि हाँ एडवांस लेवल तक हम तैयार करेंगे। हमने क्या किया कि टोटल चौदह प्लेटफॉर्म है जिनके माध्यम से आप Geography सब्जेक्ट की NET JRF के लिए तैयारी कर सकते हो, जिसमें कुछ टीचर्स हैं जैसे अभिषेक झा सर है, दिवाकर सर है, जितेंद्र सर हैं, और इसके अलावा अंकित सर हैं, बीपी सर है, बच्चन सर है, श्री राम खांगर सर हैं। कुछ नोट्स प्रोवाइड करवाने वाले इंस्टीट्यूट है, toppers notes and notes hub है, ऑथेंटिक किताबें यूनिट वाइज तरीके से, गाइड है जैसे दृष्टि की, अरिहंत की। तो हमने क्या किया, इन सभी के कंटेंट को मिलाकर हमने Geography का बहुत ही बेहतरीन कंटेंट तैयार किया है। तो आपको इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि हमारे इस प्लेटफॉर्म पर जो आपको कंटेंट मिलने वाला है, इस बैच में जो आपको कंटेंट मिलने वाला है, वो इन सभी के कंटेंट का सार मिलने वाला है। मतलब यहाँ पर बैच ज्वाइन करने के बाद, यहाँ के कंटेंट को पढ़ने के बाद आपको कहीं से भी ना तो कोई वीडियो देखने की जरूरत पड़ेगी, ना कोई टॉपिक कहीं से पढ़ना पड़ेगा, ना कोई किताब खरीदनी पड़ेगी, क्योंकि सभी टीचरों का, सभी ऑथेंटिक किताबों का सार हम यहाँ पर इन्हीं नोट्सों में आपको देने वाले हैं। यहाँ पर हम प्रत्येक यूनिट के प्रत्येक टॉपिक का बहुत ही गहन और बहुत ही विस्तृत तरीके से अध्ययन करने वाले हैं।
ठीक है, हमारा जो कंटेंट है वो हंड्रेड परसेंट जेआरएफ के लिए सफिशियंट है, हंड्रेड परसेंट सफिशियंट है जेआरएफ के लिए, हंड्रेड परसेंट एग्जाम ओरिएंटेड है। हमारा टारगेट केवल स्कोर बढ़ाना है, ना कि ज्ञान बढ़ाना। इसलिए यहाँ पर जो भी कंटेंट मिलेगा बिल्कुल hundred percent selected, exam oriented, smart content मिलेगा आपको। ठीक है, फिलहाल के पेपर लेवल, पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग कंटेंट मिलेगा, एक भी किताब खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रेगुलर यहाँ पर आपको लाइव क्लास मिलेगी, बाद में वही क्लास आपको रिकॉर्डेड मिलेगी। यदि आप लाइव क्लास नहीं देख पाते हो तो आपको रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी, जिसको कभी भी कितनी बार भी देख सकते हो। हर क्लास का पीडीएफ मिलेगा, संडे टू संडे यहाँ पर टेस्ट होंगे, previous question, practice question, current affair सारा सब कुछ प्रोवाइड करवाया जाएगा। ओवरऑल आपको वो कंप्लीट कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा जिसके बेस पर आप जेआरएफ क्वालिफाई कर सको। सबसे प्लस पॉइंट, कभी भी कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है seven eight nine one three five zero four seven zero, calling number है। कभी भी कॉल करो, कभी भी मैसेज करो, हर टाइम आपको जेआरएफ के टारगेट के अकॉर्डिंग गाइड किया जाएगा, मेरे खुद के द्वारा गाइड किया जाएगा। यहाँ पर कोई असिस्टेंट नहीं है, जब भी बात होगी मेरे से खुद से बात होगी। मेरा टारगेट है कि हमें जेआरएफ क्वालिफाई करना है, तो मैं ऑलवेज आपको जेआरएफ के अकॉर्डिंग ही गाइड करूंगा। ठीक है, ये मैं यहाँ पर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करूँ। यदि मैं चार्जेज के बारे में बात कर लूँ तो प्यारे साथियों बिल्कुल नॉमिनल चार्ज है। अब भी हमारे फीस में ऑफर है, फिलहाल में फीस में जो ऑफर है वो ये कुछ इस तरीके से है। ऑफर कंप्लीट होने के बाद में जो फीस है वो कुछ इस तरीके से रहने वाली है। तो बिना देरी किए आप आज ही तुरंत बैच ज्वाइन करें ताकि आप एक समय पर अच्छे तरीके से सिलेबस को कवर कर पाएँ, फिर उसका आप अच्छे तरीके से रिवीजन कर पाएँ, ताकि आप बहुत ही गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई कर पाएँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।